नमस्कार, आप देख रहे हैं Rajasthan Samachar और मैं हूं आपके साथ श्रुति अंगद। बुलेटिन की करते हैं शुरुआत। कोलकाता रेप केस मामले में राजस्थान में आज I am ए ने मेडिकल शटडाउन रखा है, लेकिन राज्य सरकार ने चिकित्सा व्यवस्था सुचारू रखने के लिए चिकित्सा मंत्री ने सभी डॉक्टरी डॉक्टरों की छुट्टी रद्द कर दी है। इस हड़ताल में राजस्थान फार्मासिस्ट कर्मचारी संघ भी समर्थन दिया है। प्रदेश के सभी फार्मासिस्ट कर्मचारी अपने वर्क प्लेस पर काली पट्टी बांधकर अस्पतालों में काम कर रहे हैं। जे आई ए आर डी ने कहा है कि हमने अपनी मांगों से ए सी एस को अवगत कराया है। यह घटना बंगाल में रेजिडेंट डॉक्टर्स के साथ हुई है, तो मैं प्रदेश के मुख्यमंत्री, स्वास्थ्य मंत्री से मांग करता हूं कि वे भी जे आर डी के प्रतिनिधि मंडल से मुलाकात करें और हमारी मांग सुने। मुख्यमंत्री से निवेदन है कि वे पी एम को पत्र लिखें। खबरों बढ़ते आगे, झालावाड़ में कोलकाता मेडिकल कॉलेज में महिला ट्रेनी डॉक्टर की रेप के बाद हत्या करने के मामले में डॉक्टर्स में रोष व्याप्त है। इसके विरोध में रेजिडेंट डॉक्टर्स की हड़ताल चौथे दिन भी जारी रही। वहीं सीनियर डॉक्टर्स ने भी काली पट्टी बांधकर विरोध जताया है। आंदोलन के तहत रेजिडेंट डॉक्टर एसोसिएशन ने आह्वान पर पी जी यू जी मेडिकल के साथ I M A, S R, nursing कर्मी व लैब टेक्नीशियन सभी ने रैली निकाली। आर डी ए के अध्यक्ष धर्मेंद्र मीणा के नेतृत्व में सभी I M A hall के बाहर एकत्र हुए। यहां से डॉक्टर्स की रैली सिटी फोर लेन होते हुए जिंदल चौराहा, निर्भय सिंह सर्कल, मंगलपुरा मूर्ति चौराहे होते हुए मेडिकल कॉलेज पहुंची। रैली के दौरान डॉक्टर्स ने जमकर विरोध जताया। वहीं उदयपुर वाटी में सरकारी व निजी अस्पतालों के डॉक्टरों की हड़ताल रही है। मेडिकल स्टोर संचालक भी डॉक्टर के विरोध में प्रदर्शन में शामिल हुए। सभी मेडिकल प्रतिष्ठान संचालकों ने दुकानें बंद रखी है। डॉक्टर नर्सिंग स्टाफ ने काली पट्टी बांधकर विरोध जताया है। इमरजेंसी सेवाओं को छोड़कर चौबीस घंटे चिकित्सा सेवा बंद रहेगी। डॉक्टर नर्सिंग स्टाफ की यूनियन ने मुख्यमंत्री के नाम एस डी एम को ज्ञापन भी सौंपा है।
मेडिकल कॉलेज में लेडीज डॉक्टर थी जो ट्रेनिंग, उसके रात को नाइट ड्यूटी के दौरान में उसका रेप किया गया, गैंग रेप हुआ उसका और फिर उसका मर्डर कर दिया गया और ये ड्यूटी टाइम पे किया गया, जो कि बहुत ही अमानवीय घटना है और ऐसा नहीं होना चाहिए। घटना ड्यूटी टाइम पे ही नारी को अगर सुरक्षा नहीं मिलेगी तो वो कैसे ड्यूटी करेगी? किसी भी विभाग में देख लो, सुरक्षा जरूरी है और ऐसी घटनाएं बार बार नहीं हो, इसके लिए हम ज्ञापन देने आए हैं एस डी एम मैडम को। और सुरक्षा का भी पुख्ता और बंदोबस्त होना चाहिए, हमारी सरकार से ऐसी मांग है। और इसी के तहत ही कल भी एक घंटे का हमने Patient नहीं किए थे और काली पट्टी बांध के विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है और इसी के तहत आज ज्ञापन देने के लिए आए हैं ताकि ऐसी घटनाएं बार बार ना हो और सुरक्षा के जो इंतजाम हैं वो और पुख्ता किए जाएं और जो भी इसके लिए गुनहगार हैं उन्हें सजा मिले।
वहीं कोलकाता में ट्रेनिंग डॉक्टर से दरिंदगी के विरोध में पुष्कर अस्पताल के डॉक्टर हड़ताल पर रहे। अस्पताल में सिर्फ इमरजेंसी सेवा चालू रही। पुष्कर अस्पताल में हड़ताल सिर्फ इमरजेंसी सेवाएं चालू रही और ऐसे में डॉक्टरों का आक्रोश खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। लगातार डॉक्टर विरोध प्रदर्शन करते हुए नजर आ रहे हैं। अस्पताल में हड़ताल जारी है, चौबीस घंटे ये हड़ताल है और लगातार सुरक्षा व्यवस्था को लेकर डॉक्टर्स मांग करते हुए नजर आ रहे हैं।
सबसे पहले तो मैं अरविंद पोसवाल, जिला कलेक्टर उदयपुर। सबसे पहले तो सबको ये बताना चाहता हूँ कि कुछ सुबह से कुछ अफवाहें फैला रहे हैं कि बच्चे की मृत्यु हो गई है। कृपया करके इस तरह की अफवाह बिल्कुल ना फैलाएं और ना इन बातों पर विश्वास करें। मैं सुबह बच्चे से मिलकर आया हूँ, बच्चे की हालत स्टेबल है और उसकी हालत में कुछ सुधार देखने को मिला है। इसी वजह से माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा स्पेशल प्लेन से तीन डॉक्टर्स की टीम जयपुर से रवाना की गई है, जो लगभग आधे घंटे में हमारे उदयपुर में लैंड हो जाएगी और अच्छे से बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर्स के द्वारा जो है वो इलाज चल रहा है और बहुत जल्द बच्चा, जो मेरी डॉक्टर से बात हुई है कि वो स्वस्थ होके हम सबके बीच में होगा। और इसके अलावा जो दूसरी एक बात है कि लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से आप देखोगे कि शहर में पूरी तरह से शांति बनी हुई है, लोगों ने दुकानें खोलना शुरू कर दिया है और अपना जो आम मल्लाह का जो जीवन है वो जी रहे हैं। तो कृपया करके दो तीन बातें हैं कि किसी प्रकार की र्यूमर्स पे विश्वास नहीं करें। कोई र्यूमर आती है तो हम लोगों से वेरीफाई करें। और अभी जो आपके इंटरनेट को बंद रखा गया है शाम तक, और इसी के साथ धारा एक सौ चौवालीस अभी भी लागू है एहतियात के तौर पे।
कांड को लेकर डॉक्टरों का आक्रोश खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। ओ पी डी और ओ टी सेवाएं बंद है, लेकिन इमरजेंसी सेवाएं अभी जारी है। तो ऐसे में मरीजों को इमरजेंसी सेवा की ही सिर्फ सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। जनता भी परेशान है, लेकिन डॉक्टरों का आक्रोश खत्म नहीं होने का नाम ले रहा है। डॉक्टर लगातार हड़ताल कर रहे हैं। चौबीस घंटे आज अस्पतालें बंद है, अस्पतालों में काम बंद किया जा रहा है। ओ पी डी और ओ टी सेवाएं खासतौर पर बाधित है। तो अस्पताल में लगातार डॉक्टरों का आक्रोश खत्म होने का नाम नहीं ले रहा। ऐसे में चौबीस घंटे अनिश्चितकालीन हड़ताल में भी बदल सकती है।
खबरों बढ़ते आगे, कन्हैया लाल हत्याकांड के बाद शहर का माहौल शांत ही हुआ था कि छात्रों के विवाद से एक बार फिर से उदयपुर जल उठा है। शहर के एक सरकारी स्कूल में दो छात्रों के विवाद ने हिंसा का रूप ले लिया है। हालात को काबू करने के लिए उदयपुर में धारा एक सौ चौवालीस और धारा एक सौ तिरसठ लागू की गई है। अफवाह न फैलाए जाने के लिए भी अपील की गई है। और आपको बता दें कि शुक्रवार को सरकारी स्कूल के दो छात्रों के बीच ये विवाद हुआ, जो कि उग्र रूप ले लेता है। वर्ग विशेष के छात्र ने दूसरे हाई स्कूल के छात्र को चाकू घोंप दिया। घायल छात्र की हालत स्थिर बताई जा रही है। राज्य सरकार ने संज्ञान लेते हुए जयपुर के सवाई मानसिंह हॉस्पिटल से टॉप तीन डॉक्टर्स को उदयपुर भेजने का फैसला भी किया है। तो उदयपुर में लगातार हालात तनावपूर्ण हैं। ऐसे में प्रशासन अफवाह नहीं फैलाने की अपील कर रही है।
सबसे पहले तो मैं अरविंद पोसवाल, जिला कलेक्टर उदयपुर। सबसे पहले तो सबको ये बताना चाहता हूँ कि कुछ सुबह से कुछ अफवाहें फैला रहे हैं कि बच्चे की मृत्यु हो गई है। कृपया करके इस तरह की अफवाह बिल्कुल ना फैलाएं और ना इन बातों पर विश्वास करें। मैं स्वयं बच्चे से मिलकर आया हूँ, बच्चे की हालत स्टेबल है और उसकी हालत में कुछ सुधार देखने को मिला है। इसी वजह से माननीय मुख्यमंत्री जी के द्वारा स्पेशल प्लेन से तीन डॉक्टर्स की टीम जयपुर से रवाना की गई है, जो लगभग आधे घंटे में हमारे उदयपुर में लैंड हो जाएगी और अच्छे से बेस्ट से बेस्ट डॉक्टर्स के द्वारा जो है वो इलाज चल रहा है और बहुत जल्द बच्चा, जो मेरी डॉक्टरों से बात हुई है कि वो स्वस्थ होके हम सबके बीच में होगा। और इसके अलावा जो दूसरी एक बात है कि लॉ एंड ऑर्डर के हिसाब से आप देखोगे कि शहर में पूरी तरह से शांति बनी हुई है, लोगों ने दुकानें खोलना शुरू कर दिया है और अपना जो आम मर्रा का जो जीवन है वो जी रहे हैं। तो कृपया करके दो तीन बातें हैं कि किसी प्रकार की र्यूमर्स पे विश्वास नहीं करें। कोई र्यूमर आती है तो हम लोगों से वेरीफाई करें। और अभी जो आपके इंटरनेट को बंद रखा गया है शाम तक, और इसी के साथ धारा एक सौ चौवालीस अभी भी लागू है एहतियात के तौर पे।
वहीं राजस्थान के उदयपुर में हिंसा का मामला अभी पूरी तरह से काबू में नहीं आया है। उससे पहले आज राजधानी जयपुर में भी जबरदस्त बवाल मच गया। जयपुर में यह बवाल शास्त्री नगर इलाके में मचा हुआ है। आपको बता दें कि शास्त्री नगर इलाके में शुक्रवार रात को स्वामी बस्ती में रहने वाले दिनेश स्वामी, जिनकी उम्र छत्तीस वर्ष है, अपने साथी जितेंद्र के साथ स्कूटी पर घर लौट रहा था। उसी दौरान आजाद कॉलोनी में उनकी एक ई रिक्शा से टक्कर हो गई। उसके बाद ई रिक्शा सवार तीन युवकों और दिनेश तथा उनके साथी के बीच मारपीट हुई। मारपीट के बाद दोनों पक्ष अपने अपने घर चले गए। घर जाने के बाद दिनेश स्वामी की तबीयत बिगड़ गई और उसकी मौत हो गई। वारदात की सूचना मिलते ही पुलिस ने आनन फानन में भागदौड़ कर एक आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया है, जबकि दो आरोपी फरार बताए जा रहे हैं।
स्वामी बस्ती थाना इलाका शास्त्री नगर के अंदर एक स्कूटी चालक और ई रिक्शा चालकों के बीच में एक लड़ाई झगड़े की घटना हुई थी, जिसके अंदर उनकी जो गाड़ियां थी वो आपस में टकरा गई थी। आपस में लड़ाई झगड़ा होने के बाद में दोनों पक्ष अपने अपने घरों की तरफ चले गए। उनमें से एक युवक दिनेश स्वामी, जो कि साथ स्वामी बस्ती के रहने वाले थे, उनका घर जाने के बाद में तबीयत बिगड़ने से मृत्यु हो गई। और दूसरे जो उनके साथी थे जितेंद्र स्वामी, वो अपने घर पे चले गए थे। और ई रिक्शा चालक थे, उनमें से तीन लोग थे जिनको हमने आइडेंटिफाई कर लिया है और उनमें से एक युवक को हमने गिरफ्तार भी कर लिया है। तो सब लोगों से मैं अपील करता हूँ कि शांति बनाए रखें, किसी तरह की अफवाहों पे ध्यान नहीं दें। और ये आपस में लड़ाई झगड़े की घटना थी, इसके अलावा कोई घटना नहीं थी। और जो बचे हुए आरोपी हैं उनको हम शीघ्र ही गिरफ्तार करेंगे।
वहीं भाजपा प्रदेश अध्यक्ष मदन राठौर ने राहुल गांधी पर तंज कसा है। उन्होंने कहा कि राहुल गांधी की उम्र तो पचपन साल की है, लेकिन मन बचपन का है। उनके हाथ में सत्ता चली जाती तो भारत का हाल बांग्लादेश जैसा हो जाता। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी संभालने के बाद वह पहली बार पाली अपने गृह जिले पहुंचे थे। पाली शहर सहित पूरे रास्ते में उनका जगह जगह भाजपाइयों ने स्वागत कर फूल मालाओं से लाद दिया। प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि बांग्लादेश में हिंदू परिवार को टारगेट कर उन पर हमला किया जा रहा है। उन्हें अब अपना सब कुछ छोड़कर देश छोड़ने को मजबूर किया जा रहा है, वरना मार दिया जा रहा है। उनकी बहू बेटियों को छीना जा रहा है। कल्पना की जा सकती है कि वहां किस तरह की अराजकता की स्थिति है। तो वहीं राजस्थान सरकार प्रदेश के हर गांव में बेघर और घुमंतु परिवारों को तीन सौ वर्ग गज तक के प्लॉट देगी। इसके लिए सरकार ने तैयारियां भी शुरू कर दी है। सरकार गांधी जयंती पर अभियान चलाकर घुमंतु खाना बदोश लोगों को पट्टे देने की घोषणा की है। प्रदेश में लाखों की तादाद में ऐसे घुमंतु खाना बदोश लोग हैं, इनके पास खुद के घर नहीं है। ऐसे बेघर परिवार को सरकार ग्राम सभाओं में पट्टे देगी। प्रदेश में ग्यारह हजार तीन सौ इकतालीस ग्राम पंचायतें हैं, जिनमें चौवालीस हजार तीन सौ इक्यासी गांव आते हैं। इनमें एक साथ पट्टे बांटने का अभियान भी चलेगा। पंचायती राज आयुक्त और सचिव ने सभी जिला परिषद सी ई ओ को इसी सप्ताह प्लॉट देने के अभियान में काम शुरू करने को भी कहा है। इसके लिए जारी सर्कुलर के अनुसार सरकार ने बेघर आवासहीन लोगों को एक अभियान चलाकर प्लॉट और पट्टा देने का फैसला किया है।
वहीं पाली जिले के सोजत उपखंड के ग्राम सियाट से बिलाड़ा मोड़ जाने वाले मार्ग पर आने वाली सुकड़ी नदी में कार सहित पांच लोग नदी में बह गए। मौके पर प्रशासन पहुंचकर ग्रामीण व प्रशासन के सहयोग से रेस्क्यू कर रस्सी के सहारे पांचों को सुरक्षित बाहर निकाल लिया गया है। मौके पर ही तहसीलदार डॉक्टर दिलीप सिंह ने एक महिला को घबराहट होने पर प्राथमिक उपचार भी दिया। सभी लोग मध्य प्रदेश के निवासी बताए जा रहे हैं। वहीं कोलकाता में महिला डॉक्टर की हुई निर्मम हत्या के विरोध में डॉक्टर छात्रों ने I M A के आह्वान पर जिला चिकित्सालय में सारे काम ठप कर दिए हैं। चिकित्सकों के हड़ताल से मरीजों को काफी परेशानियों का सामना भी करना पड़ रहा है। हालांकि गंभीर मरीजों का इलाज लगातार किया जा रहा है। कुछ दिनों पहले बंगाल के कोलकाता में एक महिला डॉक्टर की ड्यूटी के दौरान रेप के बाद हत्या कर दी गई थी, जिससे पूरी चिकित्सा जगत में रोष का माहौल व्याप्त है। इसी को लेकर प्रदेश के चिकित्सक हड़ताल पर हैं।
एक दो तीन चार। डॉक्टर और नर्सेज के प्रति अत्याचारों को बंद करो, बंद करो। हाँ जी हाँ, आज हम पूरे राजस्थान में विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं सभी डॉक्टर्स एवं नर्सेज जो कोलकाता में एक डॉक्टर्स के साथ अपहरण कर उसे बलात्कार कर जिस तरह से उन्होंने निर्मम हत्या कर दी गई है, जिसके विरोध में हम राजस्थान नहीं बल्कि पूरे देश में सभी डॉक्टर्स, नर्सेज एवं समस्त जिला चिकित्सालयों के समस्त स्टाफ द्वारा ये विरोध प्रदर्शन किया जा रहा है। और हम मांग करते हैं सरकार से एवं प्रधानमंत्री महोदय जी से कि आज हमारे डॉक्टर्स और नर्सेज के अत्याचार एवं शोषण हो रहा है और जिन्होंने जि, जिस डॉक्टर के साथ निर्मम हत्या की है, बलात्कार किया है, उसे फांसी देने की मांग करते हैं।
वहीं राजस्थान में करीब दो सप्ताह तक चली बारिश का कहर अब थमने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन फिर भी शनिवार को मौसम विभाग ने प्रदेश के कई जिलों में बारिश का अलर्ट जारी किया है। इस दौरान कुछ जगहों पर भारी तो कुछ जगहों पर मध्यम बारिश होने की संभावनाएं जताई गई है। पिछले कुछ दिनों में राजधानी जयपुर समेत कई जिलों में बारिश ने लोगों को बेहाल कर दिया है। गुलाबी नगरी जयपुर, करौली में लगातार हो रही बारिश से बाढ़ जैसे हालात बन गए। मौसम विभाग के अनुसार जैसलमेर, बाड़मेर, बीकानेर, श्रीगंगानगर, हनुमानगढ़, जोधपुर, भरतपुर, धौलपुर, अलवर, जयपुर, सीकर, झुंझुनू जिलों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इसके तहत इन जिलों के आसपास कुछ स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावनाएं जताई गई है।
खबरों बढ़ते आगे, बीकानेर में लगातार दो दिन तेज बारिश हो रही है, जिसकी वजह से जिले में कई घर गिर गए हैं। बारिश में कई गांव पानी से लबालब है और तो वहीं कोलायत विधानसभा क्षेत्र के गांव में तेज बारिश की वजह से खेतों और रास्तों में जल जमाव की स्थिति बन गई है। ऐसे ही रेलवे अंडर ब्रिज भी पूरी तरह से पानी से भरा हुआ नजर आया। वहीं जनता का कहना है कि जिला प्रशासन हर तरह से नाकाम है। इसी तरह बीकानेर का सुजान देसर भी लबालब हो गया है पानी से। वहीं बीकानेर बीकानेर के सुजान देसर पहुंचकर Indiavoice टीवी के संवाददाता के के सिंह ने स्थिति का जायजा लिया है, प्रभावित लोगों से बातचीत भी की। Rajasthan Samachar में अभी के लिए बस इतना ही। देखते रहिए Indiavoice.